अरे Sanjana भाभी, इतनी रात हो गई, अब तक तुम जाग रही हो?
सिर्फ मैं नहीं, घर के ज्यादातर सारे लोग जाग रहे हैं क्योंकि आपने सबकी नींद हराम की है,
क्या मतलब? और तुम मुझसे इस तरह से क्यों बात कर रही हो?
क्योंकि यही तरीका बाकी है। आप अपने आप को समझते क्या है मिस्टर Vishal? जब चाहे चले आए, जब चाहे चले गए। शायद आपको याद दिलाना पड़ेगा कि ये एक घर है, सराय नहीं। और यहां पर आपके अलावा बहुत सारे लोग रहते हैं, लेकिन उनसे आपको क्या? आपकी पार्टीज, आपके फंक्शंस, आपके रंग रलियां, ये सब चलनी चाहिए, राइट? फिर कोई जिए या मरे,
आखिर बात क्या है? और फिर मेरी नाइट लाइफ से तुम्हें क्यों फर्क पड़ता है?
Khushi को फर्क पड़ता है और वो मेरे लिए काफी है।
हो, तो Khushi ने कहा ये सब? हाँ?
उसे कहने की जरूरत नहीं है। इस घर में लोग हैं जिनकी आंखें हैं, वो देख सकते हैं। खाने पर आपका इंतजार करते करते बेचारी Khushi आज भूख के मारे बेहोश हो गई। क्या आपने कभी भी अपने अलावा किसी और के बारे में सोचा है? नहीं, क्योंकि अगर सोचा होता तो आज आपकी पत्नी की ये हालत नहीं होती। अगर आपको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं था तो क्यों आपने मेरी बेचारी भोली भाली नादान सहेली के साथ शादी करके उसकी जिंदगी को खराब किया?
देखो Sanjana, तुम हद से,
शायद गलती हमारी है, हम लोगों ने शादी से पहले आपके बारे में ठीक तरह से पूछताछ नहीं की थी।
ओ शराब, बहुत हो गया। तुम होती कौन हो मुझसे इस ढंग से बात करने वाली?
Khushi की दोस्त।
दोस्त हो तो दोस्ती की हद में रहो, उसे पार करके हमारी जाती जिंदगी में दखल देने की कोशिश मत करो।
अच्छा आप आ गए।
क्यों? इतने से मन नहीं भरा, कोई और कसर बाकी रह गई हो तो घर वालों को भी बुलाऊं?
आप क्या कह रहे हैं, हमारे कुछ समझ में नहीं आ रहा।
नाटक करने की जरूरत नहीं है। तुम ये सब दिखा के साबित क्या करना चाहती हो कि तुम बहुत बड़ी सती सावित्री हो और अपने पति के लिए अपनी जान भी दे सकती हो? देखो, इन सब चीजों का कोई अर्थ नहीं रहता जब तुम्हारा पति ही तुम्हारे साथ ना हो।
Vishal, हम ऐसे कैसे सोच सकते हैं? आप गलत समझ रहे हैं।
मैं गलत समझ रहा हूं? मैं गलत समझ रहा हूं? मैंने तुमसे कहा था कि देर रात तक खाने पे मेरा इंतजार करो। अगर भूख के मारे तुम बेहोश होकर गिर पड़ी तो उसमें मेरा क्या कसूर है? मुझे क्यों सुनाया जा रहा है?
क्या हुआ? क्या किसी ने आपसे कुछ कहा?
कहा तुम्हारी चहेती सहेली Sanjana चिल्ला चिल्लाकर मुझ पर इल्जाम लगा रही थी कि जो कुछ भी हुआ मेरे कारण हुआ।
तुम्ही ने उसको कुछ कहा होगा मेरे बारे में, वरना उसकी हिम्मत जो मुझसे इस ढंग से बात करे।
हमारा विश्वास कीजिए, हमने किसी से कुछ नहीं कहा।
तो फिर वो हमारे रिश्ते में दरार डालने की कोशिश क्यों कर रहे हैं?
लेकिन Sanjana ऐसा क्यों चाहेगी?
मुझे क्या मालूम क्यों चाहेगी, लेकिन अगर ऐसा है तो वो तुम्हारी दोस्त नहीं दुश्मन है, दुश्मन। देखो Khushi, हर रिश्ते की कुछ सीमाएं होती हैं और उन सीमाओं को इंसान को लांघना नहीं चाहिए। और Sanjana का क्या हक बनता है कि वो इस दहलीज को पार करे? देखो, अगर वो तुम्हारी दोस्त है तो मैं भी उसका जेठ हूं, उसके बावजूद उसने मेरा अपमान किया, और वो भी सिर्फ तुम्हारे कारण। ये बात ध्यान में रहे।